Welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और साइड में दिए गए बेल बटन को ज़रूर क्लिक करो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
हेलो, गुड मॉर्निंग। और अभी नहा के आई हूँ और मैं मंदिर साफ़ करूँगी। सबसे पहले मंदिर में पोछा ही लगाना होता है, मतलब जो ये बर्तन है ये साफ़ कर लूँगी और जो जल रखा है वो बाहर पौधे हैं उनमें डाल देती हूँ। और सबसे मतलब अच्छी बात होती है सुबह सुबह में जो नहा के और अपने घर में पूजा पाठ करते हैं ना, वो सबसे अच्छी होती है। और दिन की शुरुआत भी तभी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और इस टाइम तक दूध वगैरह निकल चुका है, इसीलिए मैं थोड़ी सी लेट हो जाती हूँ। मैंने काफ़ी बार बोला है कि मैं थोड़ी सी लेट हो जाती हूँ पूजा करने में, क्योंकि कई बार तो होता है ना सुबह सुबह भी पूजा कर लेते हैं कई लोग तो, लेकिन मैं थोड़ी सी लेट से इस वजह से ही करती हूँ। और जो ये पोलोथीन मैं निकाल रही हूँ ना, मतलब ये यहाँ से उतार रही हूँ, इसमें सारा मंदिर का जो धूप वगैरह होती है, धूप और चिराग के वो जो होती है ना थोड़ी थोड़ी सी राख सी, वो इकट्ठी हो जाती है। इनको ही मैं इकट्ठा कर रही हूँ। पहले मैं पॉलीथीन में रख देती हूँ इकट्ठा करके, लेकिन आज आर्यन के पापा जाने वाले थे खेत की साइड, फिर वो लेके चले जाएंगे। फिर मैंने कहा कि जो अंदर रखी है डब्बे में डाल के रख देती हूँ मैं, अंदर भी वो रख देती हूँ। और फिर अब वो लेके चले जाएंगे। मैं सबसे पहले ही बर्तन साफ़ करूँगी, जो फिर एक साफ़ कपड़ा लेके इनसे जो मूर्तियाँ हैं सारी उनको भी मतलब उनके नीचे अच्छी तरह मतलब सारा कुछ साफ़ करती हूँ हर रोज़, फिर नीचे पोछा लगाऊंगी फ़र्श पे। और यही होता है तभी मतलब जब हम सारा घर साफ़ करते हैं अपना, तो मंदिर भी तो होता है ना कि सबसे पहले उसको भी अच्छे से साफ़ करो। और इनको सारी चीज़ों को अच्छे से साफ़ करके और फिर बर्तन साफ़ कर लूँगी। उसके बाद फिर मैं पोछा लगा दूँगी और बस फिर थोड़ी सी देर बाद पोछा सूख जाएगा, उसके बाद मैं पूजा कर लूँगी। और, और बाकी के घर में तो देखो पिंकी लगाती है पोछा, बस ये मंदिर में तो मैं लगाती हूँ हमेशा, क्योंकि फिर सुबह सुबह में वही होता है कि नहा के ही पोछा लगाना होता है, इस वजह से। और इस टाइम में घर में सुबह सुबह आरती भी चलती रहती है, वो तो मैं आपको सुना नहीं सकती, फिर वही कॉपीराइट आ जाएगा। और ये थोड़ा सा अब लोशन लगा रही हूँ। फिर जब तक मंदिर सूखता है ना तब तक मैं कंघी कर लेती हूँ, ये जो छोटे मोटे काम है वो सारे कर लेती हूँ, उसके बाद मैं फिर पूजा करती हूँ।
Hello, welcome back to HaryanaVloggerReena। कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और अभी बस मैंने मंदिर साफ किया है देखो, और बस अब पूजा करेंगे। मैंने कहा कि उससे पहले चलो वीडियो भी शुरू कर लेते हैं, तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। और प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद है तो वीडियो को लाइक किया करो, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब किया करो। चलो पूजा करते हैं और मिलती हूँ आपको थोड़ी सी देर बाद।
और बस अभी मैं पूजा कर रही हूँ। सारी चीज़ें ना ये जो प्रसाद वगैरह होते हैं, मिश्री, ये सब कुछ इधर भी एक छोटा सा बॉक्स बना हुआ है, उसमें रख देती हूँ। फिर यहाँ पे रख के फिर बाद में पूजा कर लेती हूँ। फिर नीचे तो रख नहीं सकते, नीचे फिर वो चींटियाँ आ जाती हैं ना, इस वजह से मैं छोटे से बॉक्स में रखती हूँ सारी चीज़ें। वहाँ पे जो आरती की बुक वगैरह है और सारी चीज़ें मतलब साइड में वहाँ पे रखती हूँ। और अब पूजा कर रही हूँ बस मैं। अब मेरी पूजा हो चुकी है, अब मैं सूर्य को जल देने के लिए जाऊँगी। और पिंकी इस टाइम पे नाश्ता बना रही है बस। वो नाश्ता बना के दे भी देते हैं कई बार सबको, जब तक मैं पूजा करती हूँ, जो मैं थोड़ी सी लेट हो जाती हूँ ना, फिर कई बार अगर मेरे पास टाइम है तो मैं भी सबको नाश्ता दे देती हूँ। ऐसा ही होता है, अगर मेरे पास टाइम है तो मैं कर देती हूँ, उसके पास होता है तो वो भी कर देती है। और अब बस मैं भी नाश्ता कर लूँगी, सुबह का तो सारा काम हमारा ख़त्म हो जाएगा। और अब ये सुबह मतलब बर्तन वगैरह हो चुके हैं इस टाइम पे, ये सेब लेके आए थे, इनको भी धुल के रख रही हूँ बर्तन के साथ साथ। मैंने कहा कि बर्तन साफ़ कर दिए, फिर इनको भी धुल के रख दूँ। और फिर ना बाद में तो फिर सिंक फिर गिल्ली हो जाती है, एक बार अगर साफ़ कर देते हैं तो थोड़ी सी देर के लिए होता है ना कि मतलब सब कुछ साफ़ रहे, इसलिए जो धुलने की चीज़ें होती है वो मैं सारी बर्तन साफ़ करने के बाद ही धुल के रख देती हूँ, जब तक रसोई साफ़ होती है उससे पहले। फिर साफ़ हो जाती है ना, फिर ये बाद में पानी के चिंटे चिंटे से हो जाते हैं, वो फिर मुझे अच्छे नहीं लगते। और अब मैं बाहर का रूम साफ़ कर रही हूँ, बस अंदर का अभी मैंने किया नहीं, वो मैं बाद में करूँगी, पहले ये वाला कर रही हूँ। और ये वाला साफ़ करके फिर अंदर का रूम साफ़ करने के बाद बस फिर खाना बना लेंगे, जब तक पिंकी नहा धो के वो सब्जी कट करके रख देगी। यही होता है, मैं अगर ये करती हूँ तो वो वो कर देती है, जब मैं वो करती हूँ तो वो ये <laughs> हम बस ऐसे ही करते रहते हैं हम मतलब। और ये साफ़ ही होती हैं वैसे तो सारी चीज़ें, अब तो धूल मिट्टी कमी होने लगी, गर्मियों में ज़्यादा होती है ना, बहुत ही ज़्यादा धूल मिट्टी होती है। पर लेकिन ये तो मेरी आदत है हर रोज़ एक कपड़े के साथ सारी चीज़ें साफ़ करने की, ये तो बस अपना रूटीन बना हुआ है ना। और बाल देखो आज सुबह से और रात तक ये ऐसे ही रहेंगे। आज तो ना मेरे मतलब याद ही नहीं है, मैं ऐसे ही क्लचर लगा लेती हूँ, मैंने जूड़ा नहीं बनाया, पोनी नहीं बनाई, रबड़ बैंड डाल रखा है और फिर फोल्ड किए क्लचर लगा लिया, फोल्ड किए क्लचर लगा लिया, बस ऐसे ही कर रही हूँ। कई बार तो मैं जूड़ा भी बना लेती हूँ, लेकिन कंघी तो एक बार होता है कि सुबह में कर ली तो चलो भी कर ली। अगर मेरा चोटी वगैरह बनाने का मन होता है तो मैं दोपहर में करती हूँ, नहीं तो मैं ऐसे ही कर लेती हूँ। और आज वही हो रहा है, बस क्लचर ऐसे ही लगा रखा है मैंने। और अब बाहर का सारा काम निपट चुका है और धूप देखो कितनी हो रही है ना, ऐसे लग रहा है जैसे ये कई बार तो ये भी लग रहा है कि ये रोशनी है एक साइड, ये रात का टाइम है और एक साइड अंधेरा है, लेकिन ये धूप है इतनी तेज़। और अब ये वाला रूम कर रही हूँ बस साफ, ये सारी चीज़ें वही बाहर रखूँगी, इस रूम की भी और उस वाले रूम की भी। और जो यहाँ वहाँ कपड़े पड़े हैं इनको सबको इकट्ठे कर दूँगी। और आज मैंने कपड़े नहीं धुले, बस वो मैं कल धुलूँगी। और बस ये सारी चीज़ें ही उधर रखे, फिर चादर वगैरह सेट कर लूँगी, फिर बस खाना बनाना ही बाकी बचा है वो बना लेंगे।
और आज ना सारा दिन बस ऐसे ही निकल गया। और ये सारी चीज़ें मतलब कंप्लीट करने के बाद मैं थोड़ी सी देर के लिए ना रेस्ट करूँगी, उसके बाद ही जाके फिर सब्ज़ी में तड़का लगाऊँगी। और काम निपटाने के बाद मेरी आदत है कि मैं थोड़ी सी देर रेस्ट ज़रूर करती हूँ। और आज इसी वजह से मैंने मतलब जूड़ा वगैरह चोटी कुछ नहीं बनाई क्योंकि मेरा मन नहीं था आज बिल्कुल भी। और अब मैं सब्ज़ी में तड़का लगा रही हूँ। मैंने गैस पे कुकर चढ़ा दिया। कुकर में तेल डालने के बाद हींग, जीरा, धनिया सारी चीज़ें डाल दी और अब प्याज डाल रही हूँ। और आज भी दो चीज़ें बनाऊँगी, वही एक दाल बनाऊँगी बच्चों के लिए और साथ में बनाऊँगी लौकी की सब्ज़ी, क्योंकि लौकी भी काफ़ी दिन हो गए थे हमने बनाया नहीं था, इस वजह से मैंने कहा कि आज कुछ लौकी भी बना लेती हूँ साथ में और कुछ दाल बनाऊँगी, जिसको जो नहीं खाना वो दूसरा खा लेंगे, बस इसी वजह से। और आज दोनों चीज़ बिल्कुल सिंपल वाली और बिल्कुल अच्छी वाली बनाऊँगी, क्योंकि कभी कभी हमें ऐसी चीज़ें भी बहुत ज़रूरी हो जाती है खानी। बनाते तो हैं हम हम ये नहीं है कि हम बनाते नहीं, लेकिन मैं दिखाती कभी कभी हूँ आपको ये सारी चीज़ें, क्योंकि कई बार हो जाता है कि रात में बनाते हैं ये, जैसे लौकी हुई और जी दाल, कई बार इस टाइम भी बना लेती हूँ, यही है इस वजह से। और आज बना रही हूँ बस। अब ये थोड़ी सी मतलब सारा तड़का तैयार हो चुका है हमारा, सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी। अब थोड़ा सा पानी डाल के इनको अच्छे से पका लूँगी ताकि ये टमाटर अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैं दाल डाल दूँगी इसमें। और दाल मैं मसूरी की बनाऊँगी, मैंने उनको पहले ही भिगो के अच्छी तरह धुल के रखा हुआ है। और साथ में लौकी भी पिंकी ने कट कर दी, उसको भी बस बाद में तड़का लगा दूँगी। ये एक सीटी में हो जाएगी और लौकी दो सीटी में हो जाएगी, बहुत जल्दी हो जाता है। इसी वजह से मैं थोड़ी सी देर ना पहले रेस्ट करती हूँ, उसके बाद ही फिर हम खाना बनाते हैं। और फिर अब बस पिंकी फुलके बना देगी, मैं सबको डाल के दे दूँगी। वही होता है, दो में यही फ़ायदा होता है। देखो अगर एक कुछ कर रहा है तो दूसरा कुछ कर लेगा, बड़ी जल्दी काम हो जाता है। इस वजह से हम थोड़ा सा रेस्ट करके भी बना लेते हैं, कुछ नहीं, क्योंकि एक ने तो करते रहना है सारा दिन काम, और दो होंगे तो देखो दो मिलके उतनी जल्दी कर देंगे वही काम, इस वजह से। और अब दाल भी हमारी बन चुकी है, वो मैंने दूसरे बर्तन में निकाल दी। अब लौकी में तड़का लगा रही हूँ, वही उसमें भी तेल डाल दिया। तेल डालने के बाद हींग, जीरा, धनिया डाल दिया, प्याज डाल दी। अब उसके बाद प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, फिर मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी। टमाटर में मैंने हरी मिर्च भी कट करके रखी हुई है। और जो ये मतलब जो घर की लौकी होती है ना, उनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मार्केट की होती है उनका बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आता। इसी वजह से हम बहुत ही कम बनाते हैं। ज़्यादातर फिर ये सोचते हैं अगर मार्केट से लेके आते हैं कि उनके कोफ्ते बना ले, कभी रायता बना ले, कभी उनको मतलब पराठे बना ले, ये करते हैं। सब्ज़ी हम बहुत कम बनाते हैं इसी वजह से, ताकि वो फिर ना इतनी टेस्टी नहीं लगती। और अब मैंने सारे सूखे मसाले डाल दिए। टमाटर डालने के बाद मैं बीच में ना फिर मतलब दूसरी दूसरी बातें भी बोलने लग जाती हूँ। फिर होता है ना कि एक बात के साथ फिर दूसरी बात भी कहीं से आई जाती है, इस वजह से। और अब थोड़ा सा पानी डाल के इनको अच्छे से सॉफ्ट कर लूँगी और फिर लौकी डाल दूँगी, क्योंकि इसमें तो टमाटर हमें इतनी अच्छे से बिल्कुल मिक्स करने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि सूखी सब्ज़ी में तो चल जाता है ना, फिर सब्ज़ी के साथ ये अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। और ये तो थोड़ी सी देर बस मसाला पकाना ही है बस हमें। और लौकी मैंने एक छोटी सी ली थी, ज़्यादा बड़ी तो ली नहीं, क्योंकि मुझे थोड़ी सी बनानी थी। और फिर ये भी होता है कि कई बार खाते भी नहीं, इसलिए। और ये देखो मैंने अच्छी तरह धुल के काट के रखा हुआ है इनको, अब ये भी डाल दूँगी और दो सीटी लगवाऊंगी बस। और हरी सब्ज़ी भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। और सर्दी में तो खैर काफ़ी सारी सब्जियां आ जाती है, गर्मी में ही थोड़ी सी परेशानी है। और अब की बार सब्जियां इतनी ज़्यादा महंगी है ना, बहुत ही ज़्यादा। और इसमें थोड़ा सा बिल्कुल मैंने पानी डाला है। और यही है देखो, अगर ये जो घर की बेल लगी हुई होती है ना, उसकी लौकी होती तो इतना सा पानी डालने की हमें ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये जो मार्केट में आती है इनमें थोड़ा पानी डालना ही पड़ता है, नहीं तो ये कच्ची कच्ची सी रह जाती है इस वजह से। और अब सब्ज़ी बन चुकी है, वही आपको दिखा रही हूँ कि देखो मैंने दो सीटी लगवाई थी और थोड़ा सा पानी भी डाला था, तभी बनी अच्छे से बिल्कुल। और अब इनको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल दूँगी, फिर इसको भी एक बर्तन में निकाल के रख दूँगी। बस देखो मैंने अच्छे से मिक्स कर ली और अब निकाल रही हूँ उसको दूसरे बर्तन में। फिर ये होता है ना, थोड़ी थोड़ी सी सब्जी बनाते हैं उसको साथ में ही मैं मतलब खाली करती रहती हूँ, कढ़ाई वगैरह में बनाती हूँ तब नहीं मैं खाली करती। और अब दिखा रही हूँ आपको आटा तैयार करके रखा हुआ है और दाल ये देखो हमारी बन चुकी है। और इसमें अगर हरा धनिया हो तो कितनी अच्छी लगती ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती। और कितनी अच्छी दिख रही है ना दाल। और साइड में दही भी है, बस दही लस्सी जो भी लेना हो। और ये रही लौकी की सब्जी अच्छी अच्छी। और अब मैं आपको आज एक चीज़ दिखाने वाली हूँ, <laughs> बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़। ये मैंने मतलब यूज़ करके रख भी दी थी। ये तो मैं अब आजकल पता क्या हो रहा है, यूट्यूब पे देख रही हूँ काफ़ी सारे लोग इनकी अनबॉक्सिंग कर करके दिखा रहे हैं, उनके पास ये आ रहे हैं और मेरे पास था इसलिए मैं दिखा रही हूँ आपको पहले ही कि ये <laughs> देखो आजकल ये वाले कुकर आ रहे हैं ना सबके पास। ये मेरे पास मेरे भाई ने पहले ही भेज रखा है, मैंने इसको इस्तेमाल करके और दोबारा फिर पैक करके ऐसे ही रख दिया था। फिर मेरे याद आया, मैंने देखा कहीं कि कोई मतलब इसको ऐसे दिखा रहा है कि चलो मैं भी दिखाती हूँ आपको।
कि मैंने भी इनको इस्तेमाल किया हुआ है और अब मैंने दोबारा फिर निकाल लिया। मैं कहा चलो अब भी इसको दोबारा फिर देखेंगे हम इस्तेमाल करके। और अच्छा होता है, मतलब छोले वगैरह हम इसमें कुछ भी उबाल सकते हैं, आलू उबाल सकते हैं, चावल बना सकते हैं, इसीलिए मैंने फिर इसको दोबारा से निकाल लिया। और देखो कितना अच्छा है, ये मेरे भाई ने भेजा था मेरे लिए। और काफ़ी लाइट का जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ होती है। और ये खाना बिल्कुल टेस्टी वाला तैयार हो चुका है। देखो दाल, सब्ज़ी, गुलाब जामुन मैंने दोबारा फिर बनाए थे और लस्सी। तो खा लो आप सब, सिंपल सी प्लेट आप सब के लिए। और अब शाम के टाइम चाय बना रही हूँ, ये चाय उबल रही है और बस हम तीन के लिए ही बनेगी आज। आज मेरा भी मन था कि चलो मैं भी, मेरे ना थोड़ा सा आज सर में दर्द था इस वजह से, रिंकू तो अब है नहीं, इसलिए मैं, पिंकी और आर्यन के पापा, बच्चे दूध ले लेते हैं बस। और ये हमारी चाय है, चाय पी लेंगे, फिर उसके बाद दूध निकालने का टाइम हो जाता है शाम के टाइम। तो देखो ऐसे ही होता है। और हम गिलास में भी पी लेते हैं, कभी कभी हम कप में पी लेते हैं। आगे सर्दी में तो ज़्यादातर गिलास में ही पियेंगे, क्योंकि फिर कप में तो ना बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है जल्दी से। और ये माटू के लिए मैं एप्पल कट कर रही हूँ। कहता आप ही दोगे, आप ही दोगे। <laughs> मैंने कहा कि मैं दूध मतलब रख लूँ गर्म होने के लिए। कहता है नहीं, बीच में पहले आप एप्पल कट करके दो, बाद में ही आप अपना काम करना। और पिंकी सूट सिल रही है वो, हाँ वो अपने सूट की ना तुरपाई कर रही है बैठ के। वही होता है कि फिर उसको मैं बार बार क्या उठाऊँ। और ये देखो आगे कहता है आप ही दोगे काट के, और अब नमक डाल के और इस पर थोड़ा सा चाट मसाला डाल के दे दूँगी, फिर जाके खा लेगा बाहर। और बच्चे के साथ एक दो काम तो ऐसे ही हो जाते हैं। अब देखो जा रहा है वो पड़ा उसकी मम्मी का सूट वहाँ पे।
हेलो, तो अभी आई हूँ दूध निकाल के, और आज ना थोड़ी सी लेट हो गई थी मैं दूध निकालने में। और बस अभी मैं दूध गर्म होने के लिए रखूंगी, उसके बाद फिर मैं वही नहा के पूजा करूंगी, फिर रात का खाना पीना देखेंगे। फिर सारा दिन का कई बार ये हो जाता है कि पूरे दिन का रूटीन मैं शेयर नहीं कर पाती, कई बार मैं पूरे दिन का रूटीन आपके साथ शेयर कर देती हूँ, ऐसे ही चलता रहता है। देखो कभी किसी टाइम का, कभी किसी टाइम का, पूरे दिन का तो हम शेयर नहीं कर सकते इस वजह से, क्योंकि फिर वीडियो फिर बहुत ही ज्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए फिर देखते ही कौन है इतनी लंबी वीडियो, इस वजह से हमें वीडियो भी देख के ही बनानी पड़ती है। कभी कभी होता है कि हम छोटी छोटी सी क्लिप डाल दे, कभी होता है कि हम नहीं भी डालते। तो बस यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक किया करो, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब किया करो। तो मिलती हूँ कल आपको एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओके बाय।